हेलो दोस्तों, Drishti ias के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। पिछले कुछ महीनों में हमने ChatGPT को लेकर के जो चर्चा थी बहुत ज़्यादा देखी। ChatGPT किस तरह से कार्य कर सकता है, उसकी और क्या-क्या क्षमताएं हो सकती हैं। क्योंकि वह प्रोग्राम एक ओपन प्लेटफॉर्म के रूप में सामने आया था, इसलिए कई सारे जो लोग हैं उन्होंने उसका उपयोग किया और उसके उपयोग के दौरान उन बातों को समझा कि उस प्रोग्राम की क्या-क्या विशेषताएं हैं और उसकी क्या-क्या सीमाएं हैं। क्योंकि artificial intelligence या कृत्रिम बुद्धिमत्ता आने वाले समय में, जिसको हम भविष्य की तकनीक मानते हैं, और वह भविष्य किसी एक दिन ही नहीं आएगा, वह आने वाले समय में धीरे-धीरे हमारी रोजमर्रा की प्रक्रिया में शामिल होता जाएगा। इसका ही एक उदाहरण हमने ChatGPT के रूप में सामने आता हुआ देखा और उस प्रक्रिया ने लोगों को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। लेकिन एक सवाल यह भी था कि ChatGPT चूंकि इस समय आया है तो उसके बाद अगला कदम क्या होगा, किस तरह से इसका अपग्रेडेड वर्जन आएगा या फिर जो इसकी लिमिटेशंस हैं इसका आने वाला प्रोग्राम किस तरह से उन लिमिटेशंस को तोड़ेगा। तो हाल ही में जो कंपनी है ओपन एआई, उसने GPT-4 के बारे में उसका लॉन्च एक तरीके से सबके सामने रखा है और GPT-4 के बारे में विशेषताएं उसकी जानने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आज हम इस पर चर्चा करेंगे कि जो ChatGPT था उससे GPT-4 कैसे अलग है, टॉपिक में दिया है। नया GPT-4 ऐसा क्या करेगा जो ChatGPT नहीं कर पाया। तो अब चूंकि अपग्रेडेड है, बेहतरीन होगा, हम जानेंगे। इसलिए भी जरूरी है कि क्योंकि ChatGPT की क्या क्षमताएं थी उससे आगे बढ़कर के तकनीक कैसे कार्य करने वाली है। कई लोगों का सवाल ये था कि क्या यह जो तकनीक है artificial intelligence की, ये लोगों की नौकरी को ही हटा देगी, लोगों की नौकरी खा जाएगी। या फिर एक सवाल ये भी था कि क्या इस तकनीक के आ जाने से हम और नई चीज़ों को सीख पाएंगे या जो चीज़ें हम जानते हैं वो भी हमसे छूट जाएंगी। लेकिन इन सवालों के जो जवाब है हम धीरे-धीरे हमारे सामने आते रहेंगे। न्यूज़ में दिया है what is GPT four and how is it difference from ChatGPT, बात करेंगे। चर्चा में क्यों है देख लेंगे, GPT-4 क्या है इसको ही समझना है हमें, जीपीटी थ्री से कैसे अलग है, जो शब्द है जीपीटी किस तरीके से उसका उपयोग कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्या निष्कर्ष हो सकता है इस पूरे मॉडल के बाद, समझने के बाद, और क्या प्रश्न होगा जो हमसे प्रारंभिक परीक्षा में तकनीक के लिए, तकनीक के एडवांसमेंट के लिए पूछे जा सकते हैं। चर्चा में इसलिए है क्योंकि ओपन एआई, जिसे एआई का artificial intelligence का पावर हाउस कहते हैं, एक कंपनी है जिसमें ऐसा माना गया है या फिर पता चला है कि माइक्रोसॉफ्ट ने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है। माइक्रोसॉफ्ट आपको पता है जो कंप्यूटर्स में हम विंडोज़ का इस्तेमाल करते हैं, एक बहुत बड़ी अमेरिकी कंपनी है और बिल गेट्स उसके फाउंडर माने जाते हैं। तो GPT-4 की घोषणा इन्होंने की है जिसको तकनीक का अगला चरण माना गया है और बड़ा अपडेट है इसका। तो ChatGPT और माइक्रोसॉफ्ट का जो बिंग है, जैसे गूगल सर्च हम करते हैं, गूगल क्रोम का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही माइक्रोसॉफ्ट का जो search engine है बिंग है, उसमें इसका उपयोग किया जाना है। और GPT-4 ChatGPT की तुलना में बड़ा है, तेज है और अधिक सटीक है, ऐसी बातें कही गई हैं। एक एक करके हम समझेंगे इसके उदाहरणों में, क्योंकि हमें इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी कैसे पता चलती है, इसकी वेबसाइट में जाकर के जो उन्होंने एग्जाम्पल्स और इससे जुड़े हुए जो चार्ट उन्होंने दर्शाए हैं उसके बारे में जानकारी अपडेट की है, उस पर हम बात करेंगे। तो जीपीटी क्या है? GPT-4 ओपन एआई द्वारा बनाया गया एक बड़ा बहुविषयक मॉडल है। इसको मल्टी मॉडल भी बोल रहे हैं। इसकी घोषणा 14 मार्च 2023 को की गई है और मल्टी मॉडल का मतलब हुआ कि एक मॉडल पर ही यह आधारित नहीं है, ये कई तरह के कार्य कर सकता है। आपको याद होगा इसके पहले वाला मॉडल हम क्या कह रहे थे, ChatGPT. तो यहाँ पर जो शब्द है ChatGPT, यही इसका एक उदाहरण है कि ये चैट कर सकता था, यानी लिख करके बातचीत कर सकता था। आप इससे सवाल लिख करके पूछ सकते थे और ये लिख करके आपको जवाब दे सकता था। जीपीटी यहाँ पर जो लिखा हुआ है ये इसका प्रोग्राम है जिस पर ChatGPT बेस्ड था और ये था जीपीटी का मॉडल 3.5 और अब इसका ही अगला चरण GPT-4 आ गया है। एक सवाल ये हो सकता है कि फिर हम इसको ChatGPT 4 क्यों नहीं कह रहे, तो इसका जवाब अभी आपको आगे भी मिलेगा। बाकी यहाँ पर भी बता दें क्योंकि यह केवल चैट नहीं करेगा, उससे भी आगे बढ़ करके कार्य करेगा। जैसे कि GPT-4 images का इनपुट लेने में सक्षम है और इनपुट के रूप में इमेजेस का उपयोग कर सकता है। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब ये हुआ कि अगर आपने कोई तस्वीर इसके पास अपलोड कर दी तो आप पूछ सकते हैं कि इस तस्वीर में जो दो चीजें दी हुई हैं इसका क्या अर्थ हो सकता है। जैसे यहाँ पर एक उदाहरण में हम पहले इसको ही देख लेते हैं। जैसे इस तस्वीर को आप देखिए, यहाँ पर एक इंसान से अगर आप पूछेंगे कि यहाँ पर जो ग्लव्स लटके हुए हैं, इस तरह से ये लकड़ी का एक पैनल लगा हुआ है, यहाँ बॉल रखी हुई है, तो अगर इन ग्लव्स को छोड़ दिया जाए तो क्या होगा? इंसान इसका जवाब बताएगा आपको। लेकिन अगर ये तस्वीर दिखा करके किसी मशीन से सवाल पूछा गया, what happens when the gloves drop, यानी अगर हम इन ग्लव्स को गिरा दें तो क्या होगा, इसने जवाब दिया it will hit the wood plank and the ball will fly up. Simple सी बात है, अगर ये गिरेगा तो बॉल हवा में उछल जाएगी। तो ये इमेज को देख करके भविष्य बता दिया इसने, मतलब जिस तरह से सवाल पूछा, इमेज को इनपुट्स को लेकर के उसने बता पाया, वह इस बात को पहचान रहा है कि इमेज में क्या चल रहा है। तो ये इसका बहुत बड़ा अपग्रेड है जिसको यहाँ दिया गया है। तो इसीलिए कहा है कि इमेजेस का इनपुट के रूप में उपयोग कर सकता है। अब ChatGPT 3 और GPT 3.5 केवल टेक्स्ट में संचालित होते थे। आप उससे कहते थे कि कविता लिख दो, कविता लिख देता था। आप उससे कहते थे कि एक अपॉइंटमेंट लेटर टाइप करके दे दो, दे देगा। आप कहेंगे कि मेरा नाम ये है, इस इस कंपनी में मैंने काम किया है, मुझसे संबंधित एक रिज्यूम बना करके दे दो, तो आपका बायोडेटा बना करके दे देगा और भी बहुत सारी चीज़ें। यहाँ पर केवल यूजर्स टाइप करके प्रश्न पूछ सकते थे, वो जवाब दे देता था। अब ये वाला इससे आगे है। इसके अलावा GPT-4 विभिन्न पेशेवर और शैक्षणिक बेंचमार्क पर मानव स्तर का प्रदर्शन करके दिखा रहा है। यानी इसके पहले आपने देखा था कि ChatGPT का इस्तेमाल कई सारी परीक्षाओं के स्तर पर भी किया गया था। उससे ये पूछा गया था कि अगर कोई प्रश्न पत्र किसी परीक्षा से संबंधित है तो वह उसमें कैसा प्रदर्शन कर सकता है। यूपीएससी को लेकर के भी इस तरह के कई सारे हमें रिपोर्ट देखने को मिली थी कि उससे यूपीएससी का एग्जाम दिलवाया गया प्रारंभिक परीक्षा का, हालांकि कुछ अंकों से वह उसमें सफल नहीं हो पाया। इसके लिए खास बात यह है, GPT-4 के लिए अभी जो बताया गया है, जितना इसकी टेस्टिंग की गई है कि अमेरिका में एक बार एग्जाम होता है लॉयर्स के लिए, तो उस एग्जाम को भी इसने क्रैक कर लिया है और एक अच्छे स्तर पर क्रैक किया है। तो भाषा मॉडल का एक सिमुलेटेड बार परीक्षा इससे कराई गई थी, उसको इसने उत्तीर्ण किया है और टॉप टेन परीक्षार्थियों के लेवल पर ये आया है, यानी अधिक सटीकता के साथ ही कठिन समस्याओं का समाधान करने में सक्षम है। जैसे टैक्स रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो सकता है, टैक्स की प्रक्रिया अपने आप में जटिल होती है, तो पूछ सकते हैं कि इस पूरी प्रक्रिया को किस तरीके से हम सॉल्व करेंगे, उसका जवाब ये दे देगा। हम कह सकते हैं कि तीन बिजी लोग हैं, उनके बीच में मीटिंग का शेड्यूल फिक्स कर दो, वो कर देगा। इसके अलावा यूजर्स की रचनात्मक लेखन शैली को भी सीख सकता है, यानी कि अगर आपने कोई इनपुट इसको दिया है या फिर आपने इससे कोई सवाल पूछा है या फिर आपने ही इसको कोई निबंध लिख करके दे दिया है, तो आपने जिस तरह से उसको लिखा है उस टाइप को भी ये कॉपी कर लेगा, उस प्रक्रिया को समझ लेगा कि किस तरह से आपने उस चीज़ को फ्रेम किया था। अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि मशीन्स आज के समय इस तरह से सीख पा रही हैं जिस तरीके से हम किसी इंसानों को सिखाते थे, क्योंकि इंसानी दिमाग अपने आप में लिमिटेड है, लेकिन यहाँ पर मशीन है जिसकी मेमोरी बहुत ज़्यादा है। ये एक बड़ी बात है। इंसान की दिमागी क्षमता भी सीमित है, याद रखने की क्षमताएं भी सीमित हैं, लेकिन यहाँ पर मशीन को आप कितना भी डेटा दे सकते हैं, वो कितना भी याद कर सकता है और उसकी लिमिट्स को आप बढ़ा भी सकते हैं, ये बड़ी बात है। तो GPT-4 की खासियत ये भी है कि वह लेख के पच्चीस हजार से अधिक शब्दों को संभालने में सक्षम है, जबकि जीपीटी थ्री या जीपीटी थ्री पॉइंट फाइव जिस पर ChatGPT बेस्ड था वो इससे कहीं कम शब्दों को संभाल पाता था, उससे अधिक शब्द होने पर त्रुटियां भी हो जाती थी। यहाँ पर कई सारे एग्जाम्स का आपको चार्ट दिया गया है, तो इन एग्जाम्स में ChatGPT और GPT-4 के जो परिणाम है उसमें कितना अंतर आया है आप देख पाएंगे। यानी जो नीले रंग से बार हैं ये दिखाते हैं जीपीटी थ्री पॉइंट फाइव यानी ChatGPT के प्रदर्शन को। अब इसके ऊपर जो डार्क हरे रंग से आपको दिख रहा है यहाँ तक हाईएस्ट, तो ये यहाँ पर GPT-4 और GPT-4 के द्वारा किए गए जो रिजल्ट हैं वो आपको दिखाई देते हैं कि कहीं ज़्यादा इससे उन्नत है। अगर ये यहाँ तक परिणाम दे पा रहा था इस एग्जाम में, तो इसके ऊपर ये यहाँ तक परिणाम दे पा रहा है। इसी तरह यहाँ पर एक एग्जाम का जिक्र किया गया है और ये परिणाम कहीं ज़्यादा उससे बेहतर है। तो जीपीटी थ्री से या जीपीटी थ्री पॉइंट फाइव तो बहुत बेहतर है। ChatGPT से अलग कैसे है, एक प्रश्न ये भी होगा। तो पहली बात तो यही हमने जो चर्चा की कि इमेजेस को देख सकता है, उसमें इमेजेस जैसा कुछ भी नहीं था कि आप इमेज अपलोड करके पूछ सकते हैं कि इस इमेज के संबंध में क्या चल रहा है। आज के समय कई सारे ऐसे भी एआई टूल्स आते जा रहे हैं जहां पर आप उसे किसी ऐतिहासिक परिदृश्य को बता करके कह सकते हैं कि भाई इसकी एक इमेज ड्रॉ करके दे दो। इंटरनेट पर आप सर्च करेंगे आपको बहुत सारे इस तरह के इमेजेस मिल जाएंगे, जैसे सम्राट अशोक की एक चित्र बना करके दिखाया, जैसे आपने कह दिया कि चंद्रगुप्त मौर्य कैसे दिखते थे, तो इस तरह की कई सारी इमेजेस भी उपलब्ध हैं।
तो कई चीज़ें एक साथ चल रही हैं, जिसमें से एक मॉडल ये है। ऐसा नहीं कि केवल एकमात्र यही मॉडल है जिसकी हम यहाँ पर चीज़ों को, खासियतों को, प्रशंसाओं को देख रहे हैं। ऐसे बहुत सारे मॉडल विकसित किए जा रहे हैं। गूगल भी कई तरह के प्रयास कर रहा है, लेकिन चूंकि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने अभी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट छोड़ा है और लोगों के बीच में पॉपुलर है, उसके बारे में हम जान सकते हैं, उसके उदाहरणों को देख सकते हैं, इसलिए हम इस पर चर्चा कर रहे हैं। तो GPT-4 एक मल्टी मॉडल है जो इसे बाकियों से अलग बनाता है। इसके अलावा सूचना के एक से अधिक साधनों का ये समझने में सक्षम है, यानी कि एक इन्फॉर्मेशन लिख करके दी जा सकती है, दूसरी इमेज के थ्रू दी जा सकती है, और भी तरीके। इसके अलावा GPT-3 और ChatGPT के जो GPT-3.5 system था वो केवल लिख करके ही समझता था, यानी केवल लिख और पढ़ सकता था, उससे आगे है। आपने एक उदाहरण देखा होगा, इस कुछ दिनों पहले गूगल लेंस का उपयोग किया जाता है। गूगल लेंस एक सॉफ्टवेयर है जो गूगल की तरफ से आता है। इसमें आप किसी तस्वीर को स्कैन करके ये पता कर सकते हैं कि वह तस्वीर किस तरह से संबंधित है या उसके बारे में क्या जानकारी हो सकती है। मान लीजिए किसी को नहीं पता कि कुतुब मीनार किस तरह से है, तो आप कुतुब मीनार की तस्वीर अगर आप वहां डालेंगे तो उसके बारे में जानकारी आ जाएगी। लेकिन इसकी लेकिन GPT-4 में और गूगल लेंस में एक अंतर यह है कि ये आपको इन्फॉर्मेशन तक केवल पहुंचाता था, लेकिन ये आपको इन्फॉर्मेशन जनरेट करके देगा अगर आपने किसी भी इमेज से रिलेटेड किसी तरह के सवाल पूछे तो। ये उसका अपग्रेडेड चीज़ है। जैसे एक इमेज का यहाँ पर जिक्र किया गया है, इससे पूछा गया है कि what is funny about this image, describe it panel by panel. यहाँ पर तीन तस्वीरें दी थी और पूछा गया कि इसमें फनी क्या है। सिंपल सी बात है, अब कोई बात, कोई व्यक्ति हो सकता है इस बात को ना समझ पाए, तो इसमें एक आईफोन रखा हुआ है, यहाँ पर एक लाइटनिंग केबल में एक चार्जिंग पोर्ट लगा हुआ है। अब आपको जो ब्लू कलर की पिन्स दिख रही हैं, ये पिन दरअसल कंप्यूटर में इस्तेमाल होती हैं, मॉनिटर के पीछे ये लगाई जाती हैं। तो इसने ये कहा कि एक पुरानी तकनीक को एक नए और आधुनिक फोन में लगा दिया गया, ये इसमें फनी है। तो ये बात बिल्कुल सही है, एक तरह से इस तरह की बात कर पाना बड़ी बात है। और ये वाला उदाहरण हमने देख लिया है। इसके अलावा GPT-4 में बेहतर सटीकता है। GPT, ChatGPT और GPT-3 के जो पुराने इसके वर्जन थे उसमें अगर हम देखते हैं तो डेटा प्रोसेस करने की प्रक्रिया में कई बार वो त्रुटियां भी कर जाते हैं और गलतियां भी कर जाते हैं। कई बार अभद्र भाषा का प्रयोग हो जाता है, कई बार ऐसी बात हो सकती है जो पब्लिक को ऑफेंसिव लगे। तो यहाँ पर इसको बेवकूफ़ बनाना कहीं ज़्यादा कठिन है GPT-4 को। इसके अलावा ChatGPT और बिंग जैसे जो जनरेटिव मॉडल है उसकी कमी भी यही देखी गई है। इसके पहले जब हमने चर्चा भी की थी कि गलत सूचना देती है, दे सकते हैं ये। जी GPT-4 की खासियत ये भी है कि एक समय में बहुत ज़्यादा जानकारियों को संसाधित कर सकता है, प्रोसेस कर सकता है। तो बड़े भाषा मॉडल को अरबों मापदंडों पर आप प्रशिक्षित कर सकते हैं। इसके अलावा बातचीत में अगर आप देखेंगे तो GPT-3.5 model लगभग 8000 शब्दों को संसाधित करने में सक्षम है, संभाल सकता है। वहीं GPT-4 64,000 शब्दों को संभाल सकता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि आप इससे कहीं लंबे वाक्य विन्यास बनवा सकते हैं, कहीं लंबे पैसेज लिखवा सकते हैं, कहीं लंबी बात कर सकते हैं, ताकि ये और सटीकता से इस बड़ी बातचीत का भी जवाब देगा। इसके अलावा GPT-4 भाषाओं के स्तर पर देखें, क्योंकि अगर बातचीत की बात हो रही है तो अलग-अलग स्तर पर विश्व में अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं। ये इसका उदाहरण ही नहीं है, ऐसा भी होगा जब भी कोई नई तकनीक इवॉल्व होगी जो बातचीत कर सकेगी, उसमें भाषा एक बड़ा बाधक भी बन सकती है और माध्यम भी बनती है, क्योंकि कई सारी भाषाएं एक साथ वहां पर उपलब्ध होनी आवश्यक है अलग-अलग तरह के लोगों को संदर्भित करने के लिए और शामिल करने के लिए। लेकिन इंटरनेट पर हम देखते हैं कि जो ज़्यादातर जानकारी का माध्यम है वह अंग्रेजी भाषा है। तो अंग्रेजी से अगर अलग भाषाएं आएंगी तो किस तरह से कोई भी एआई एप्लीकेशन प्रतिक्रिया देगा, ये बहुत जरूरी है हमारे लिए समझना कि उसकी प्रतिक्रिया जितनी एक्यूरेट होगी वह प्रोग्राम उतना बेहतर होगा। इस प्रोग्राम के संदर्भ में देखें तो इसमें कहा गया है कि अंग्रेजी से अलग भाषाओं को समझने में भी सक्षम है और मशीन लर्निंग डेटा चूंकि ज़्यादातर अंग्रेजी में है, अन्य भाषाओं में प्रशिक्षण दिया जाना चैलेंजिंग होता है, हालांकि इसको दिया गया है। तो अधिक बहुभाषी भी है और 26 भाषाओं में ये हजारों बहुविकल्पीय प्रश्नों का सटीक उत्तर टिक कर पाया है। तो अधिक स्पष्टता है और अधिक सटीकता है। ठीक, और क्या है यहाँ आपको दिख जाएगा, इस चार्ट में दिखाया गया है कि किस किस भाषा में इसने कितनी एक्यूरेसी प्राप्त की है। GPT 3.5 इंग्लिश में अगर आप देखेंगे तो लगभग 70.1% एक्यूरेट था। ये वाली जो लाइन है इंग्लिश या अंग्रेजी भाषा के लिए GPT-4 की है, ये 85.5% के आसपास एक्यूरेट है, नहीं उससे कहीं ज़्यादा है। बाकी भाषाओं को लेकर के भी इसका चार्ट दिया गया है कि किस भाषा में कितना कार्य कर रहा है। उर्दू में देखेंगे तो उर्दू में लगभग बहत्तर दशमलव छः फीसद इसकी एक्यूरेसी है। नेपाली में भी लगभग बहत्तर फीसद के आसपास, थाई में भी देखेंगे तो इकहत्तर फीसद के आसपास, मराठी में देखेंगे तो मराठी में भी इसकी एक्यूरेसी लगभग अड़सठ फीसद से ज़्यादा की है। कह सकते हैं कि ओवरऑल इसकी जो परफॉर्मेंस है उससे बेहतर है। तो निष्कर्ष क्या है इस ओवरऑल टॉपिक का? देखिए, भविष्य की तकनीक है, हम सीख रहे हैं और तकनीक भी सीख रही है। अंतर केवल ये होगा कि कैसे हम उसके साथ अपने दैनिक जीवन को जोड़ पाते हैं। किसी भी तकनीक के लिए यही बात महत्वपूर्ण होती है। एक समय जब कभी फोन आए रहे होंगे, उससे पहले चिट्ठी का जमाना चलता था, लोग चिट्ठी लेकर के जाते थे, उसमें समय लगता था। आप देखेंगे कि तकनीक समय की प्रक्रिया को कहीं ज़्यादा तेज करती जाती है। फोन आए लोगों के पास, पहले तार वाले थे, लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, पीसीओ का इस्तेमाल करते थे। मोबाइल फोन्स आए, लोगों के हाथ में है, लोग बात कभी भी किसी भी समय कर सकते हैं। एक समय टेलीविज़न था, लोग स्क्रीन पर बैठ करके घरों में देखते थे। आज भी टेलीविज़न है, लेकिन लोग मोबाइल पर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स में इन चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करते हुए दिखते हैं। अगर इस तरह की तकनीक आती है तो वह कई तरह की चीज़ों को बढ़ावा देगी, यानी कि ऐसे कार्य जो किसी सामान्य व्यक्ति द्वारा किए जाते थे, हो सकता है आने वाले समय में।
वे कार्य इस तकनीक के माध्यम से किए जाने लगे। लेकिन ये भी होगा कि ऐसे लोग जो उस तकनीक को रेगुलेट करते हैं या उस तकनीक का इस्तेमाल करते हैं, वो फिर अधिक कुशल हो सकते हैं उस तकनीक से। यानी कोई भी तकनीक सिर्फ नुकसान लेकर के नहीं आती, या ज़रूरी नहीं कि सिर्फ लोगों के जो नौकरियां हैं वो चली जाएं। ऐसा भी हो सकता है कि जो लोग उसको एडॉप्ट करते जाएंगे वो निश्चित तौर पर उसका लाभ लेंगे और कहीं ज़्यादा आगे बढ़ेंगे। ऐसे में जो समाज का डेवलपमेंट है वो कहीं तेज़ी से होगा और बहुत सारी जटिल समस्याएं जो मनुष्य नहीं सुलझा पा रहा है वो हो सकता है ये सुलझाती जाएं, बशर्ते उसका सही से इस्तेमाल हो और तकनीक का उपयोग हम देख पाएँ। अभी के लिए GPT-4 को देखेंगे तो अलग-अलग उद्देश्यों के लिए इसको अलग-अलग एप्लीकेशंस के साथ लिंक किया जा रहा है। जैसे एक एप्लीकेशन है डुओलिंगो, जो कि भाषाई स्तर पर अलग-अलग भाषाओं के साथ आपको भाषा सीखने में मदद करता है। तो अगर इस तरह का कोई एप्लीकेशन इससे जुड़ता है तो निश्चित तौर पर इसकी जो सुविधाएं हैं बेहतर होंगी। और भी अलग-अलग कंपनियां हैं जो अपने अपने हिसाब से इसको अपने उत्पादों से जोड़ रही हैं। लेकिन अभी क्या आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? जैसे आप ChatGPT को यूज़ कर रहे थे, तो अगर आपने इसका लाइसेंस नहीं लिया है या सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो अभी आप इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे मुफ्त में। अगर आपने ChatGPT प्लस का सब्सक्रिप्शन लिया था तो आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट का जो नया search engine है बिंग, वो भी इस पर ही आधारित होने वाला है। तो माइक्रोसॉफ्ट एक तरफ इस पर कार्य कर रहा है, इस पर मदद ले रहा है और ओपन एआई को उसने इसके पहले फंडिंग भी की थी। लेकिन गूगल का अगर आप प्रोसेस देखेंगे, चूंकि गूगल भी इसी तरह की एक टेक कंपनी है और बहुत बड़ी कंपनी है जिस तरह से माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेट करता है, तो गूगल ने भी कई सारे इस तरह के प्रोग्राम्स चलाए हैं। तो गूगल हो, माइक्रोसॉफ्ट हो या फिर कुछ अन्य कंपनियां हो, इस दिशा में कार्य करते हुए हमें दिख रहे हैं। धीरे धीरे चीज़ें सामने आती जाएंगी और हम उनको समझते हुए उनका उपयोग सीखते जाएंगे। प्रश्न क्या है? प्रश्न है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जीपीटी मॉडल एक सीखने योग्य कृत्रिम बुद्धिमत्ता का उदाहरण है। दूसरा, गूगल ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता से जुड़ा हुआ एक पाथवे भाषा मॉडल लॉन्च किया है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है। ठीक है, तो गूगल का एक मॉडल दिया है पाथवे भाषा मॉडल। जीपीटी का अगर हम बात करें, जो ChatGPT था वो एक लैम्डा मॉडल था जिस पर ये आधारित था। तो इसको कहा गया है language model for dialogue application. अगर ऐसा कोई सवाल आए तो उसको भी याद रखिएगा, ये language model for dialogue application पर आधारित है। गूगल इस तरह की और भी चीज़ों को शुरू कर रहा है। तो एक ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो आपको बताना है इनमें से फिर कौन सा उत्तर सही होगा। तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि आपको इस जानकारी से कितना कुछ सीखने को मिला और क्या आपने इसको पहले इस्तेमाल किया है। मिलते हैं अगले सेशन में, पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए, शुक्रिया।